जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर hindisahitya के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है, रीति रात्मा काव्यस्थ काव्यस्थ पद है। तो ये पद किसका है ये आपके लिए बताना है। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, चार विकल्प हैं, आंसर बनता है तो आप कमेंट में जरूर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। तो इसका जो सही आंसर है वह है विकल्प नंबर बी, यानी कि आचार्य वामन आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दो यहाँ पर पूछा है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रीतिकाल की समय सीमा कब से कब तक मानी है। देखिए किसने मानी है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। तो आपका जो सही आंसर है यहाँ पर वह क्या है, कब से कब तक मानी है, तो 1700 से 1900 आपका यहाँ पर राइट आंसर है। तो विकल्प नंबर आपका बी यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर तीन यहाँ पर पूछा है, डॉक्टर नगेंद्र ने प्रवृत्ति के आधार पर रीतिकाल को पांच भागों में बांटा है, असंगत छांटिए। तो यहाँ पर असंगत छांटना है कि वह कौन सा भाग है जिसमें नहीं बांटा है, ये आपके लिए असंगत छांटना है यहाँ पर। तो क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर, तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इसका जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर तीन का विकल्प नंबर सी, यानी कि रीतिबद्ध काव्य आपका यहाँ पर ये जो है राइट आंसर होगा विकल्प नंबर सी। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, तो क्वेश्चन नंबर चार आप यहाँ पर देख लेते हैं। ये देखिए इनमें से कौन सा नाम रीतिकाल का नहीं है, तो उत्तर मध्यकाल, पूर्व मध्यकाल, अलंकृत काल या श्रृंगार काल। तो आपका चार का जो राइट आंसर है, चार का राइट आंसर विकल्प नंबर बी यानी कि पूर्व मध्यकाल आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। पूर्व मध्यकाल आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पाँच क्या पूछा गया है यहाँ पर, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रीतिकाल के कवियों का विभाजन कितने भागों में किया है, एक, दो, चार, तीन, ये चार विकल्प दिए गए हैं। तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर पाँच का क्या है राइट आंसर, तो विकल्प नंबर बी यानी कि दो आपका ये जो है राइट आंसर है, दो भागों में। अगला क्वेश्चन है, हिंदी के किस काल में लक्षण ग्रंथों का निर्माण हुआ है, वह काल बताना है, कौन सा काल है, आधुनिक काल, भक्ति काल, रीति काल या आदि काल। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है जिसमें लक्षण ग्रंथों का निर्माण हुआ है वह काल कौन सा है, तो वह रीति काल है। कौन सा है, रीति काल आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, रीति काल में राजभाषा व काव्य भाषा क्रमशः थी, बताइए कौन सी थी।
रीतिकाल में रीतिकाल में राजभाषा और काव्य भाषा क्रमशः थी। तो सात का राइट आंसर है विकल्प नंबर सी, राजभाषा फारसी और जो मतलब काव्य भाषा ब्रज, इस प्रकार आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर आठ, रीतिकाल को आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने क्या नाम दिया है? अलंकृत काल, मध्यकाल, रीतिबद्ध काल, श्रृंगार काल। क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर आपका जो यहाँ पर होगा वह है श्रृंगार काल। क्या है श्रृंगार काल आपका यहाँ पर सही आंसर है, बहुत बढ़िया राइट आंसर है यहाँ पर। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि ब्रज भाषा हेत ब्रजवास ही ना अनुमानु, ऐसे ऐसे कविन की बाहू सॉरी बानू हूँ सो जानिए। पंक्ति है ये भिखारी दास, मतीराम लाल या सुंदर, ये चार विकल्प हैं। ये पंक्ति किसकी है ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो आपका क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर है विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या है नौ का एक, यानी कि भिखारी दास आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर दस क्या पूछा गया है, तो देखिए बिहारी सतसई इनमें से किस वर्ग में आता है, ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। बिहारी सतसई किस वर्ग में आता है, तो क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर है मुक्त मुक्त काव्य अमुक्त काव्य आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, जीवन की अतिशय रसकता से जब ये लोग घबरा उठे होंगे तो राधा कृष्ण का सही अनुराग उनके धर्म बीरू मन को आश्वासन देता होगा। उपरोक्त कथन किस साहित्य इतिहासकार का है, ये कथन बताना है, ये कथन किसका है, तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सी राइट आंसर है, डॉक्टर नगेंद्र आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, घनानंद को अमर करने वाली रचना का नाम क्या है, वह रचना कौन सी है, वह रचना का नाम बताना है जिसको घनानंद जी को अमर करने वाली रचना का नाम बताना है। तो बारह का राइट आंसर है सुजान सागर। सुजान सागर आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। रिज ही सुकवि सुकवि सो तो जाने जानव कविताई, ना तो राधिका कन्हाई सुमरन को बहाना है। ये पंक्ति है, पंक्ति किसकी है ये आपके लिए बताना है क्वेश्चन नंबर तेरह में। तो ये पंक्ति जो है भिखारी दास की है, किसकी, भिखारी दास, यानी कि विकल्प नंबर एक राइट आंसर आपका यहाँ पर है। लोग हैं लागी कवित्त बनावत मोही तो मेरे कवित्त बनावत, पंक्ति किस कवि की है, पद्माकर, आलम, देव या घनानंद। क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर बताना है, तो चौदह का जो सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर डी घनानंद आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। आचार्य केशवदास की रचना कवि प्रिया तथा वीर सिंह देवचरित्र का रचना काल क्रमशः था। तो इसका जो आपसे यहाँ पर रचना काल पूछा है, रचना काल क्या था, तो यहाँ पर आपका जो क्वेश्चन नंबर पंद्रह है विकल्प नंबर सी सोलह सौ एक और सोलह सौ सात, इस प्रकार आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है, चंडी चरित्र किस रीतिकालीन कवि की रचना है, ये आपके लिए बताना है। तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर सोलह है और सोलह का जो राइट आंसर है वह है आपका यहाँ पर सोलह का विकल्प नंबर आपका बी यानी कि गुरु गोविंद सिंह। गुरु गोविंद सिंह आपका यहाँ पर राइट आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, केशव को किसका आश्रय प्राप्त था? तो महाराज राम सिंह, महाराजा जय सिंह, महाराजा इंद्रजीत सिंह, महाराजा प्रताप सिंह। तो सत्रह का राइट आंसर है कि केशव को किसका आश्रय प्राप्त था। सत्रह का विकल्प नंबर आपका बी यानी कि महाराजा इंद्रजीत सिंह आपका राइट आंसर। इनमें से कौन सा अलंकार ग्रंथ नहीं है? देखिए नहीं पूछा अलंकार ग्रंथ नहीं है, तो आपका यहाँ पर जो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर अठारह का वह है आपका यहाँ पर अलंकार ग्रंथ नहीं है, तो अठारह का विकल्प नंबर सी यानी कि रस रहस्य आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस काव्य प्रकाश किसकी रचना है? चिंतामणि, रसनिधि, प्रताप सिंह या रसलीन? रसलीन। तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का आपका जो सही आंसर है उन्नीस का वह है आपका विकल्प नंबर बी यानी कि रसनिधि आपका राइट आंसर यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर है बीस की गिरधर कवि राय की रचना किस छंद में है? तो किस छंद में है ये आपके लिए बताना है, कौन से छंद में है। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है आपका बीस का यहाँ पर जो सही आंसर है वह है आपका विकल्प नंबर बी कुंडलियाँ आपका राइट आंसर है। रीति से तात्पर्य उन लक्षण ग्रंथों से है जिसमें रस, अलंकार, वक्रोक्ति एवं ध्वनि आदि के भेद, स्वरूप, अवयव आदि के लक्षण दिए गए हों। ये कथन किसका है? ये कथन बताना है, कथन महत्वपूर्ण पूछा गया है। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का विकल्प नंबर आपका बी यानी कि भागीरथ मिश्र, डॉक्टर भागीरथ मिश्र आपका सही आंसर है। कवि राज शिरोमणि की पदवी इनमें से किसे प्राप्त थी? भूषण, पद्माकर, बिहारी या लाल कवि। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का जो राइट आंसर है आपका वह है आपका यहाँ पर ट्वेंटी टू का विकल्प नंबर आपका बी यानी कि पद्माकर। पद्माकर आपका यहाँ पर जो है राइट आंसर है, पद्माकर बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या है? असंगत छांटिए। यहाँ पर असंगत कथन जो है असंगत छांटना है आपके लिए क्वेश्चन नंबर तेईस में। तो तेईस का आपका जो सही आंसर है असंगत कौन सा होगा? तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका डी राइट आंसर है अलंकृत काल जॉर्ज ग्रियर्सन एक ऐसा है असंगत है, तो विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। इनमें से देव की रचना कौन सी नहीं है? देखिए आपको नहीं बताना है तो कौन सी नहीं है, तो चौबीस का सही आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा? डी राइट आंसर है सुजान चरित। सुजान चरित आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस क्या दिया गया है? रीतिकाल के रीति चेतस और काव्य चेतस दो उपभेद किसने किए हैं? तो ये जो दो उपभेद किए हैं, ये दो उपभेद किसने किए हैं? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर क्या है पच्चीस का? तो पच्चीस का आपका जो सही आंसर है वह है आपका यहाँ पर पच्चीस का विकल्प नंबर एक यानी कि डॉक्टर बच्चन सिंह। डॉक्टर बच्चन सिंह आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। डॉक्टर बच्चन सिंह जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर यहाँ पर दिया गया है। अगला क्वेश्चन क्या है? अष्टयाम किसकी रचना है? ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। अष्टयाम किसकी रचना है? चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और अष्टयाम किसकी रचना है? तो आपका विकल्प नंबर एक राइट आंसर है, देव आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। देव आपका राइट आंसर बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या है? रीति काल का रीति सिद्ध नाम इसके द्वारा किया गया था। तो वह कौन थे जिनके द्वारा रीति काल का रीति सिद्ध नाम किया गया था? आचार्य रामचंद्र शुक्ल, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र या डॉक्टर नगेंद्र। तो आपका यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर दो है वह आपका विकल्प नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर होगा, यानी कि विश्वनाथ प्रसाद मिश्र आपका यहाँ पर सही आंसर। वृत्त कौमुदी के रचनाकार कौन है? तो क्वेश्चन नंबर तीन है आपका, और तीन का जो सही आंसर है वह है आपका यहाँ पर राइट आंसर क्या है? तीन का राइट आंसर तो आपका विकल्प नंबर डी यानी कि मतीराम। मतीराम आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। मतीराम जिन्होंने बताया है उनका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चार पूछा है, शिवा को रसाहों के रसाहों छत्रसाल को पंक्ति किस रीतिकालीन आचार्य की है? तो ये जो पंक्ति है, पंक्ति बताना है आपके लिए किसकी ये पंक्ति है, तो बताइए। क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर है तो आपका भूषण राइट आंसर है, बिल्कुल सही। भूषण जिन्होंने बताया उनका राइट आंसर भूषण जी की ये पंक्ति है, बहुत बढ़िया। वृत्त कौमुदी का वर्ण विषय क्या है? तो इसका वर्ण विषय रस विवेचन, छंद शास्त्र, अलंकार, उपरोक्त सभी, ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर पांच का राइट आंसर बताना है तो छंद शास्त्र आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। रीतिकाल में सर्वाधिक प्रवृत्ति वर्णन करने वाले कवि थे, तो रीतिकाल में सर्वाधिक सॉरी प्रकृति है यहाँ पर, प्रकृति वर्णन करने वाले जो कवि थे भिखारी दास थे या बिहारी थे, प्रताप शाही थे, सेनापति थे, ये आपके यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर अपने यहाँ पर छः है और छः का राइट आंसर है विकल्प नंबर डी यानी कि सेनापति। सेनापति ने जो है ये रीतिकाल के थे और सर्वाधिक प्रकृति वर्णन करने वाले कवि। अगला क्वेश्चन क्या है? तो देखिए क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर सात पूछा गया है, लक्षण ग्रंथों का निर्माण करने वाले कवियों को क्या कहा जाता है? तो जो लक्षण ग्रंथों का निर्माण करते हैं उन कवियों को क्या कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर सात में आपके लिए ये बताना है, तो उनको कहा जाता है, क्या कहा जाता है? आचार्य। आचार्य आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आठ का आपका यहाँ पर बताना है क्या होगा राइट आंसर। हिंदी में लक्षण ग्रंथों की परिपाटी पर रचना करने वाले सैकड़ों कवि हुए, वे आचार्य नहीं हो सकते, वे कवि ही हैं। कथन है, ये कथन बताना है, ये कथन भी आपके जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसी प्रकार के कथन भी ये क्वेश्चन आपके पूछे गए क्वेश्चन है ओल्ड में, वही क्वेश्चन आप, आपके लिए लेकर आए हैं। तो आठ का आपका विकल्प नंबर एक यानी कि रामचंद्र शुक्ल आपका सही आंसर है। रीति निरूपण का अर्थ क्या है ये आपके लिए बताना है। रीति निरूपण का अर्थ क्या होगा, क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर बताना है। तो काव्यांक निरूपण आपका यहाँ पर राइट आंसर है। आचार्य केशवदास का जन्म कब हुआ था, ये आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। केशवदास जी जो हैं इनका जन्म जो हुआ था कब हुआ था ये आपके लिए बताना है। तो क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक पंद्रह सौ पचपन। अगला क्वेश्चन है, आचार्य शुक्ल ने रीतिकाल का प्रवर्तक किसे माना है? शुक्ल जी ने शुक्ल जी ने रीतिकाल का जो प्रवर्तक माना है वह किसे माना है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है शुक्ल जी ने माना है किसको?
चिंतामणि को। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? केशव को कभी हृदय नहीं मिला था, कथन है केशव को कभी हृदय नहीं मिला था, तो ये कथन किसका है? ये आपके लिए क्वेश्चन नंबर 12 का राइट आंसर बताना है। तो 12 का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर बी यानी कि रामचंद्र शुक्ल। रामचंद्र शुक्ल आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 13 है, इनमें से कौन सा कवि रीति मुक्त कवि नहीं है? रीति मुक्त कवि नहीं है, नहीं है तो घनानंद, भूषण, आलम, बोधा। तो क्वेश्चन नंबर आपका तेरह है और तेरह का जो राइट आंसर है वह विकल्प नंबर बी यानी कि भूषण आपका यहाँ पर राइट आंसर है। भूषण जिन्होंने बताया उनका सही आंसर है। बहुत बढ़िया। लाल भा लाल भाल पे लसत है सुंदर बेंदी लाल पंक्ति है, ये पंक्ति बताना है किसकी ये पंक्ति है। तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर है, क्या है राइट आंसर? विकल्प नंबर बी यानी कि रसनिधि आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। रसनिधि की ये पंक्ति है, बिल्कुल सही। रीति काल में वीर रस की कविता करने वाले कवि इनमें से कौन सा है? तो रीति काल में वह कौन सा कवि है जो वीर रस की कविता करने वाला कवि है? मतीराम, चिंतामणि, भूषण, बिहारी। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर होगा विकल्प नंबर आपका डी यानी कि भूषण आपका राइट आंसर है। विष्णुपद कीर्तन किसकी रचना है? चिंतामणि, रसनिधि, प्रताप सिंह या आपका रसलीन। तो क्वेश्चन नंबर सोलह का राइट आंसर होगा विकल्प नंबर बी यानी कि रसनिधि। रसनिधि आपका यहाँ पर सही आंसर। इनमें से रीति सिद्ध कवि कौन है? रीति सिद्ध आपके लिए बताना है, रीति सिद्ध कवि कौन है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा बिहारी घनानंद देव या बोधा। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि बिहारी आपका राइट आंसर। फूल मंजरी की रचना कब हुई? क्वेश्चन नंबर अठारह का राइट आंसर बताना है, जो फूल मंजरी है इसकी रचना कब हुई? तो बताइए। क्वेश्चन नंबर है आपका अठारह, चार विकल्प भी दिए गए हैं और आपका सही आंसर होगा क्या होगा? सोलह सौ उन्नीस, सोलह सौ उन्नीस ईस्वी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, इनमें से कौन सा कवि रीतिबद्ध कवि है? देव, घनानंद, बिहारी, बोधा। तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस, उन्नीसवा क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है और उन्नीस का विकल्प नंबर एक यानी कि देव आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। देव का भी आपका राइट आंसर है। सिद्धांत बोध की रचयिता है, सिद्धांत बोध की रचयिता कौन है? तो बीस का सही आंसर आपका जो होगा यहाँ पर बीस का राइट आंसर क्या होगा? तो आपका राइट आंसर है बीस का जस जसवंत सिंह, जसवंत सिंह आपका राइट आंसर सिद्धांत बोध की रचयिता माने जाते हैं। संग्राम सार की रचयिता कौन है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का राइट आंसर, ट्वेंटी टू का राइट आंसर आचार्य मतीराम, कुलपति मिश्र, रसलीन या शशिनाथ। तो आपका यहाँ पर ट्वेंटी टू का जो राइट आंसर है वह है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर सी यानी कि कुलपति मिश्र आपका सही आंसर यहाँ पर है। अगला क्वेश्चन है क्या है? रामचंद्राभरण नामक अलंकार ग्रंथ के रचयिता कौन है? ये अलंकार ग्रंथ है, कौन सा अलंकार ग्रंथ है ये और इसके जो रचयिता है वह कौन है? तो क्वेश्चन नंबर तेईस का विकल्प नंबर बी यानी कि गोप आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या है, यमक सतसई के रचयिता कौन है? ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम में है कि यमक सतसई के जो रचयिता हैं वह कौन है। तो 24 का आपका विकल्प नंबर बी राइट आंसर है, यानी कि वृंद आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 25 है, व्यंग्यार्थ कौमुदी के रचनाकार का नाम बताइए। व्यंग्यार्थ कौमुदी के जो रचनाकार हैं वह गिरधर दास हैं, प्रताप शाही हैं, रघुनाथ या दूल्हा है। तो आपका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर बी यानी कि आपका यहाँ पर प्रताप शाही राइट आंसर, प्रताप शाही आपका सही आंसर, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया राइट आंसर बताया। तो यहाँ पर अपने बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए हैं। तो कैसा लगा ये वीडियो आप आपको कमेंट में बताना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें। इसी तरह की आपकी बहुत सारी वीडियो आने वाली है, तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी के लिए जय हिंद।